दोस्तों, CHEMICAL रिएक्शंस बैलेंस करना कभी-कभी टेढ़ी खीर साबित हो सकती है। कई बार ऐसा होता है कि एक एलिमेंट को बैलेंस करने जाओ तो दूसरा अनबैलेंस हो जाता है। यह आपको निराश और फ्रस्ट्रेट भी कर सकता है दोस्तों। इतना ही नहीं, एक CHEMICAL EQUATION बैलेंस करने के लिए आपको कई बार लिखना मिटाना पड़ता है, काटम कूटी करनी पड़ती है और काफ़ी बार तो आपके पेजेस भी बर्बाद हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसा मैथमेटिकल टेक्निक जो आपकी CHEMICAL REACTION बैलेंस करने में सहायता कर सकता है। Matrices की मदद से आज हम CHEMICAL रिएक्शंस को बैलेंस करना सीखेंगे दोस्तों।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
आइए दोस्तों, मानते हैं उदाहरण के तौर पे इस CHEMICAL EQUATION को हमें बैलेंस करना है। तो ऐसा कहते हैं कि हम इनके आगे जो नंबर्स आने वाले हैं उनको वेरिएबल्स का नाम दे देते हैं। जैसे मान लीजिए Cu के पहले जो संख्या आने वाली है उसको x1 कहते हैं और HNO3 के आगे जो संख्या आने वाली है उसको x2 कहते हैं। सिमिलरली जो CuNO3 whole twice के आगे जो संख्या आने वाली है उसको x3 कहते हैं।
और NO के पहले जो संख्या आने वाली है उसको X4 कहते हैं और H2O के आगे जो संख्या आने वाली है उसको X5 कहते हैं।
तो जानते हैं दोस्तों x1, x2, x3, x4, x5 की वैल्यूज हम कैसे निकाल सकते हैं Matrices की मदद से। तो दोस्तों सबसे पहले तो लिस्ट आउट कर देते हैं कि कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं हमारे पास। हमारे पास है कॉपर, हमारे पास है हाइड्रोजन, हमारे पास है नाइट्रोजन और हमारे पास है ऑक्सीजन। तो दोस्तों यहाँ पे एक मैट्रिक्स की इक्वेशन हम लिखेंगे जो कि कुछ इस प्रकार से दिखेगी। x1, देखिए यहाँ पे क्योंकि पहले में सिर्फ कॉपर मौजूद है तो हम लोग कॉपर की जगह पे 1 लिख देंगे, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की जगह पे 0 0 0 लिख देंगे। जी हाँ, क्योंकि जो हमारे x1 के साथ एलिमेंट जुड़ा हुआ है वहां सिर्फ कॉपर है तो हम वहां पे 1 लिखेंगे। हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन क्योंकि वहां नहीं है उनके जगह पे हम 0 0 0 लिख देंगे। सिमिलरली आपको पता चल ही गया होगा कि सेकेंड, अ, एक्सप्रेशन में क्योंकि हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है और ऑक्सीजन है तो कॉपर की जगह पे 0 आएगा, हाइड्रोजन की जगह पे 1 आएगा, नाइट्रोजन की जगह पे 1 आएगा और ऑक्सीजन की जगह पे 3 आ जाएगा दोस्तों। उसी प्रकार राइट साइड पे अगर आप यूँ ही बनाते जाएँगे तो कॉपर की जगह पे 1, हाइड्रोजन की जगह पे 0, नाइट्रोजन की जगह पे 2 आएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ N ब्रैकेट में 2 है तो यहाँ पे 2 आ जाएगा और ऑक्सीजन की जगह पे 6 आने वाला है दोस्तों, क्योंकि O3 और 2 मिला के O6 बन जाएँगे तो 6 ऑक्सीजन की संख्या है वहां पे। उसी प्रकार से x4 के पास आएगा कॉपर 0 है, हाइड्रोजन भी 0 है, नाइट्रोजन 1 है और ऑक्सीजन भी 1 है। और आपने तो गेस कर ही लिया होगा कि H2O के केस में कॉपर 0, हाइड्रोजन 2, नाइट्रोजन 0 और बेसिकली ऑक्सीजन 1 आने वाला है दोस्तों। अब दोस्तों इन्हीं को लेके हम एक मैट्रिक्स का इक्वेशन बनाएँगे, जो मैट्रिक्स का इक्वेशन कुछ इस प्रकार से दिखेगा।
X one one zero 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 plus x two zero one one three plus x three minus one zero minus two minus x. तो माइनस किस लिए? क्योंकि हम लोग जो एक्स थ्री वाला मैट्रिक्स है उसको लेफ्ट हैंड साइड लेके आ रहे हैं। Similarly x four zero zero minus one minus one, ठीक है। और जो एक्स फाइव वाला है उसमें हम एक्स फाइव को एक फ्री वेरिएबल की तरह ट्रीट करते हैं और एक्स फाइव की वैल्यू को वन पुट कर देते हैं। तो आइए एक्स फाइव की वैल्यू को वन पुट कर दें और हमारे पास जो राइट हैंड साइड पे मिलेगा वो कुछ इस प्रकार से होगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग इसको एक ऑगमेंटेड मैट्रिक्स का फॉर्म देते हैं। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स का फॉर्म जानने के लिए दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाला हुआ है जहाँ पे मेरा ही लेक्चर है MATRICES पे, जहां मैंने ऑगमेंटेड मैट्रिक्स के बारे में डिटेल में चर्चा की है और कैसे ऑगमेंटेड मैट्रिक्स की सहायता से हम सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं, इसके बारे में भी डिटेल डिस्कशन किया गया है। तो यहाँ पे एक ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनाते हैं। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स में हमारा जो मैट्रिक्स के एलिमेंट्स हैं उनको हम इस प्रकार से लिखते हैं और यहाँ पे एक बैरिकेड टाइप दे देते हैं ज़ीरो टू ज़ीरो वन। तो दोस्तों इसे हम कहते हैं एक ऑगमेंटेड मैट्रिक्स। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स। अब ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को सॉल्व करने के लिए एक तरीका होता है जिसको हम कहते हैं reduced row echelon form of matrices. तो reduced row echelon form, R R E F भी आप कह सकते हो उसको। Reduced row echelon form matrices का इस्तेमाल करते हुए हम ऐसे इक्वेशंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो डिटेल में जाने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहां से जाके इसकी डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं जियोजिब्रा की ओर। दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं जियोजिब्रा प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब आइए सबसे पहले तो मैं उस ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को यहाँ पे लिख देता हूँ और फिर हम उसका निकालेंगे REDUCED ROW ECHELON FORM। तो MATRICES को लिखने का तरीका है बेसिकली आपको एलिमेंट्स ऑफ द MATRICES को कर्ली ब्रेसेस में लिखने पड़ते हैं रो वाइज। तो आइए रो वाइज इन सारे एलिमेंट्स को हम लोग पहले लिख देते हैं। सो वन ज़ीरो माइनस वन ज़ीरो ज़ीरो, ये थे आपके elements of the first row. अब उसी प्रकार से elements of the second row भी लिख लेते हैं जो कि होगा।
0 1 0 0 2। अब आइए थर्ड रो के एलिमेंट्स को लिखते हैं।
तो आपके सामने दोस्तों आ गया है आपका मैट्रिक्स ए और इसी मैट्रिक्स का, इसी ऑगमेंटेड मैट्रिक्स का हमें REDUCED ROW ECHELON FORM निकालना है। तो REDUCED ROW ECHELON FORM के लिए एक ऑलरेडी कमांड है, जैसे ही आप लिखेंगे आर ई डी आपको प्रॉम्प्ट करेगा REDUCED ROW ECHELON FORM, जिसमें आपको ऑप्शन, अ, दूसरा वाला सेलेक्ट करना है और वहां पे हमें बेसिकली मैट्रिक्स का नाम दे देना है। तो दोस्तों आपके पास आ गया है एक REDUCED ROW ECHELON FORM of matrix A.
अब दोस्तों इस चीज को कैसे इंटरप्रेट करना है आइए समझते हैं। तो दोस्तों आपके सामने मैंने R R E F reduced row echelon form of matrix A लिख दिया है। तो दोस्तों इसको इंटरप्रेट कैसे करना है, इंटरप्रेट करना काफ़ी आसान होता है यहाँ पे। तो दोस्तों इसका कहने का मतलब है कि वन इंटू एक्स वन, जो कि आप एक्स वन भी कह सकते हो, that will be equal to this value point seven five. जी हाँ, पॉइंट सेवन फाइव को आप थ्री बाय फोर भी लिख सकते हो। सिमिलरली अगर आप सेकेंड रो को देखोगे तो वन इंटू एक्स टू, तो बेसिकली ये दिखाता है कि ये जो आपका है ये आपका मल्टीप्लाई होता है एक्स वन के साथ, ये आपका मल्टीप्लाई होता है एक्स टू के साथ, ये आपका मल्टीप्लाई होता है एक्स थ्री के साथ, ये आपका मल्टीप्लाई होता है एक्स फोर के साथ। So one into x one, zero into x two, zero into x three, zero into x four is equal to point seven five, जो कि आपका आ जाता है x one equal to point seven five के बराबर। सिमिलरली अगर आप दूसरे रो को भी इंटरप्रेट करोगे तो आपको मिलेगा x two equal to two, तीसरे रो को इंटरप्रेट करोगे तो आपको मिलेगा x three again equal to point seven five, जिसको मैं थ्री बाय फोर लिख रहा हूं। तो आमतौर पे हम लोग डेसिमल का इस्तेमाल नहीं करते हैं बैलेंसिंग करते समय, और जो हमारा एक्स फोर होगा वो यहाँ पे होगा हाफ। तो दोस्तों ये जो नंबर हैं वो सीधे तौर पे यहाँ पे आके बैठ जाएंगे। तो this is going to be three by four C U, this is going to be two H N O three, this is going to be again three by four C U N O three whole twice, and this is going to be half of N O, और एक्स फाइव तो हम लोगों ने ऑलरेडी वन मान ही रखा था। तो दोस्तों आइए जो पूरा का पूरा इक्वेशन है वहां पे हम लोग इंटीजर्स का इस्तेमाल करते हैं, तो थ्रू आउट फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अगर आप थ्रू आउट फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको मिलेगा three C U plus eight H N O three gives you three C U N O three whole twice plus two N O plus four S two O. अब देख पा रहे होगे दोस्तों कि ये CHEMICAL EQUATION बैलेंस हो चुका है पूरी तरह। आप चेक भी कर सकते हो, कॉपर की संख्या लेफ्ट में भी थ्री है, राइट में भी थ्री है, हाइड्रोजन लेफ्ट में भी एट है, राइट में भी एट है, नाइट्रोजन लेफ्ट में एट है, राइट में आपका सिक्स प्लस टू एट है, ऑक्सीजन ट्वेंटी फोर है, यहाँ पे six into three eighteen, eighteen plus two twenty, twenty plus four twenty four है। तो दोस्तों आपने देखा किस प्रकार से REDUCED ROW ECHELON FORM की सहायता से हम लोगों ने इस कॉम्प्लिकेटेड CHEMICAL REACTION को आसानी से बैलेंस कर लिया। Thank you so much for watching. Be safe, be healthy.